भाइयों, आज के वीडियो में जानने वाले हैं कि हमारा जो कल्टीवेटर होता है, उस पर जब हम ट्रैक्टर चलाते हैं, कल्टीवेटर जोड़ के तो टॉपलिंग हमको कौन से होल में लगानी है। क्योंकि भाइयों, कई बार क्या होता है कि हमारे टॉपलिंग गलत होल में लगाने से भी जो है समय भी ज़्यादा लगता है और टायर भी घिसते हैं और डीजल की खपत भी ज़्यादा होती है। मतलब कुल मिला के ये बात है कि आप सही होल में टॉपलिंग लगाकर डीजल की बचत भी कर सकते हो, साथ साथ समय की बचत भी कर सकते हो। तो दोस्तों, अपने को जो है टॉपलिंग वहाँ पे लगानी है हमारे ट्रैक्टर में, जहाँ आपको सेंसिंग जो है मीडियम वाली देखने को मिल जाए। मान लो आपके टॉपलिंग के तीन होल दिए हुए हैं ट्रैक्टर में, इसमें देख सकते हो तीन दिए हुए हैं, एक, दो और तीन। तो दोस्तों, अपने को बीच वाले में लगानी है, ठीक है। बहुत सारे ट्रैक्टर में तीन होल दिए होते हैं, उनमें बीच वाले होल में लगानी है। और मान लो बहुत सारे ट्रैक्टर होते हैं जिनमें दो होल दिए हैं, मान लो महिंद्रा का जैसे पाँच सौ पचास एक्स प्लस आ रहा है, उसमें दो होल दिए हैं, तो उसमें अपने को जो है लिफ्ट ये टॉपलिंग वहाँ पे लगानी जिधर जो है सेंसिंग पॉइंट होता है। जैसे सेंसिंग पॉइंट इसमें देख सकते हो, ये नीचे दिया हुआ है, ये यहाँ से, तो सेंसिंग पॉइंट जहाँ दिया होता है दो होल वाले में सेंसिंग पॉइंट के जस्ट पास में लगानी होती है और तीन होल वाले में जो है सेंटर में लगानी होती है। बाकी सबसे कम सेंसिंग में जो आपको जो है rotavator वगैरह में लगा सकते हो। बाकी कल्टिवेटर में भी बहुत सारे में दो होल दिए होते हैं, तो टॉपलिंग अपने को एक सीध में जहाँ पर ट्रैक्टर चले वहाँ पे लगानी है। इसमें देख सकते हो आप, तो कल्टिवेटर में हमने जो है नीचे वाले होल में लगाई है, इससे क्या होगा, ट्रैक्टर जो है हमारा एक लेवल में चलेगी टॉपलिंग पूरी, ठीक है।